नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आप सभी लोगों का एक बार फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं gk gs के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि railway exams में बार-बार पूछे गए हैं, ठीक है, और जो कि आपके बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं इस तरीके के सवाल। तो आप लोग इन प्रश्नों को ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और चैनल पर अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप, आप तक पहुँचे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के पहले प्रश्न को देखते हैं हम लोग, लाल अस्थि मज्जा में किसका निर्माण होता है, ठीक है। तो लाल अस्थि मज्जा में निर्माण होता है दोस्तों लाल रक्त कणिकाओं का, यानी कि आरबीसीज का, ठीक है, आरबीसीज, ठीक है, रेड ब्लड कॉर्पसेल्स, ठीक है। ये दोस्तों लाल अस्थि मज्जा होता क्या है दोस्तों, तो हमारे बोन्स के बीच में, हमारे हड्डियों के बीच में कुछ मुलायम सा पदार्थ भरा रहता है, जो क्या करता है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करता है, या कह सकते हैं कि रक्त का निर्माण करता है, ठीक है, जिसको हम लाल अस्थि मज्जा बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखना है आपको, आरबीसी जो है कहाँ पर बनती है, तो लाल अस्थि मज्जा में बनती है, ठीक है, बोन मेरो जिसको बोलते हैं, ओके। चलिए अगला प्रश्न, कशेरुक दंड में कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? तो कशेरुक दंड में दस, दोस्तों अस्थियों की संख्या होती है तैंतीस, ठीक है, कितनी होती है, तैंतीस होती है, याद रखिएगा। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये वाला जो हिस्सा जो आप चित्र में देख रहे हैं, ठीक है, ये कशेरुक दंड है, यानी कि हमारा जो रीढ़ की हड्डी होती है जिसको हम सामान्य भाषा में बोलते हैं, तो इसमें हड्डियों की संख्या तैंतीस होती है, क्योंकि ये जो हड्डियां हैं छोटी-छोटी हड्डियों से, ये जो कशेरुक कशेरुक है, कशेरुक दंड है, ये छोटी-छोटी हड्डियों से जुड़ के बना हुआ है, इसीलिए तो हम झुक पाते हैं, ठीक है। हमारे बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी होती है। अगर ये एक हड्डी होती तो हम लोग सीधे के सीधे ही खड़े रहते हैं, ठीक है, झुकना नहीं हो पाता, मुड़ना नहीं हो पाता, ठीक है, बहुत ही दिक्कतें होती है। इसलिए नेचर ने हमको इस तरीके से डिजाइन किया है कि हम सारे कार्यों को संपन्न कर सकें, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, हाइपोथैलेमस ग्रंथि द्वारा किसका नियंत्रण किया जाता है? तो आपको बताना है दोस्तों हाइपोथैलेमस ग्लैंड, ठीक है, ये एक ग्लैंड है और ये किसका नियंत्रण करता है दोस्तों, तो हमारे शरीर के ताप को नियंत्रित करता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है हाइपोथैलेमस ग्लैंड का कार्य। चलिए अगला प्रश्न, एथलीट फुट नामक रोग किससे होता है? ठीक है, तो एथलीट फुट जो होता है एक तरीके का क्या है, तो एक तरीके का दाद है जो एथलीट के पैरों में, ठीक है, जो खिलाड़ी होते हैं उनके पैरों में ये हो जाता है, ठीक है। और ये किसके द्वारा होता है दोस्तों? तो ये होता है कवक के द्वारा। किसके द्वारा? कवक के द्वारा होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, वीसीजी का पूरा नाम क्या है? ठीक है, वीसीजी का पूरा नाम आपको बताना है, ठीक है, फिलहाल तो आपके सामने ही है। वीसीजी का पूरा नाम होता है दोस्तों वेसिलस कालमिट्टे ग्यूरिन, ठीक है, वेसिलस कालमिट्टे ग्यूरिन जो है इसका पूरा नाम है। और बीसीजी ये क्या है? अपने आप में वैक्सीन है, ठीक है, क्या है? वैक्सीन है जो छोटे बच्चों में लगाया जाता है, ठीक है, किससे बचने के लिए? तो टीबी का जो ये क्या है, वैक्सीन है, तो बच्चों में इसलिए लगाया जाता है कि ये आने वाले समय में टीबी से ग्रस्त ना हो, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे पढ़ते हैं। दमा किससे होता है? तो दमा भी एक तरीके की बीमारी होती है, किससे संबंधित होती है? तो श्वास से संबंधित होती है। श्वास से संबंधित होने का मतलब कि फेफड़े से संबंधित होती है। हमारा फेफड़ा जब किसी न किसी बीमारी से ग्रस्त होता है, ठीक है, मतलब सांस लेने में कोई दिक्कत होती है, तो उस स्थिति को हम बोलते हैं दमा, ठीक है। ये भी किससे होता है? तो ये भी कवक से ही होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। फाइलेरिया नामक रोग किसके कारण होता है? तो फाइलेरिया जो है एक रोग है जो मादा क्यूलेक्स मच्छर जो होता है, ठीक है, इसके काटने से फैलता है, ठीक है। मादा क्यूलेक्स मच्छर के काटने से ये होता है, आपको पता है, ठीक है, लेकिन होता क्यों है, कौन सा ऐसा परजीवी है? तो दोस्तों वो परजीवी जो है वो परजीवी एक लार्वा है, ठीक है, जो मच्छर के काटने से, ठीक है, क्यूलेक्स मच्छर के काटने से मनुष्य के शरीर में पहुंच जाता है, ठीक है, और जो क्या करता है, एक कृमि का रूप ले लेता है, ठीक है, और उसके दुष्परिणाम स्वरूप फाइलेरिया नामक रोग हो जाता है। इसमें क्या होता है, आ, पैर वगैरह जो है काफ़ी फूल जाते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा आउट ग्रोथ हो जाता है पैरों में, जिस कारण से हम क्या बोलते हैं उसको हाथी पाँव रोग बोलते हैं, ठीक है। तो किसके कारण होता है? तो कृमि के कारण होता है। और इसका वाहक कौन है? तो मादा क्यूलेक्स मच्छर है, ठीक है। क्या है? मादा क्यूलेक्स मच्छर, जो कि वयस्क होता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। जब एक वस्तु की वेग दुगुनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा कितनी होती है? दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अगर गतिज ऊर्जा की बात की जाए तो गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा का जो सूत्र होता है वो होता है के बराबर एक बटे दो एम वी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे किसकी बात की गई है? तो v की बात की गई है। तो v अगर दोगुना कर दिया जाएगा तो यहाँ पे स्क्वायर है तो दो गुना का सीधे चार गुना हो जाएगा, ठीक है। सपोज कि यहाँ पर v हम इन सबको हम क्या मान लेते हैं, एक मान लेते हैं। ये पूरा वैल्यू अगर हम इसको ख़त्म कर दें, ठीक है, एक मान लें तो क्या होगा, ठीक है, एक मान लेते हैं, मतलब यहाँ पे हम इसको अगर हम कट कर दें, ठीक है, एक मान लिया जाए इस पूरे वैल्यू को सॉल्व करने पे, तो v को अगर हम आ, दो मान लेते हैं, ठीक है, और स्क्वायर है ठीक है, यानी वेग अगर दो है तो अगर उस पर स्क्वायर लगा है तो स्क्वायर लगने का मतलब क्या हो गया कि दो दूनी चार, ठीक है, यानी कि कितना हो गया, चार गुना हो गया। ठीक है, तो गतिज ऊर्जा कितना हो जाता है, तो चार गुना हो जाता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सूत्रकणिकाओं को किस अन्य नाम से जानते हैं? ठीक है, तो सूत्रकणिकाओं को हम जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से। ठीक है, ये कोशिका का पावर हाउस कहलाता है, कोशिका का पावर हाउस कहलाता है। क्यों कहलाता है कोशिका का पावर हाउस दोस्तों? क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, क्योंकि ये ऊर्जा को स्टोर करके रखता है और जहाँ पे ज़रूरत होती है वहाँ पे ऊर्जा की सप्लाई देता है। ठीक है, तो इसलिए ये क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये पावर हाउस ऑफ सेल कहलाता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न है flame of the forest, one की ज्वाला का क्या अर्थ है? ठीक है, तो इसका सही आंसर आपके सामने है, ऐसे पेड़ों से भरा वन जो पतझड़ में फूलते हैं और लाल फूल बिखेरते हैं। आपने कई जगह देखा होगा कि पे पूरा का पूरा वृक्ष जो है रेड हो जाता है पतझड़ के समय में। ठीक है, किसी कई लोगों के घर में भी होगा ये वृक्ष। ठीक है, तो जब पूरा का पूरा जंगल इस तरीके का हो जाता है तो उसको बोलते हैं हम लोग फ्लेम ऑफ the forest या वन की ज्वाला। ठीक है, बट वृक्ष को पादपों के किस वर्ग में रखा जाता है? ठीक है, तो वट वृक्ष को हम किस वर्ग में रखते हैं पादपों के? तो हम रखते हैं आवृत बीजी में। ठीक है, याद रखिएगा हमेशा आवृत बीजी में रखते हैं। आवृत बीजी पौधों का जो एक विशेषता है वो ये है कि इसके जो बीज होते हैं ये आवरण से ढके रहते हैं। ठीक है, जैसे कि आपने आम देखा है, जैसे कि आपने आ, सेब देखा है। ठीक है, बीज इसके कहाँ पे होते हैं? अंदर होते हैं, धसे होते हैं। ठीक है, आवरण के बीच में होते हैं। ठीक है, तो ऐसे वृक्षों को हम कहाँ पर रखते हैं? तो ऐसे वृक्षों को हम आवृत बीजी में रखते हैं। ठीक है, तो जो वट होता है, बरगद होता है, बरगद का जो फल होता है, आपने फल देखा होगा कई बार, अगर किसी के आसपास होगा तो उसके फल, फलों के फल जो होते हैं, फल के अंदर बीज होता है। ठीक है, यानी कि आवरण के बीच में घिरा रहता है, इसलिए उसको आवृतबीजी पौधों के श्रेणी में रखा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न, पेनिसिलिन का निर्माण किससे किया जाता है? तो पेनिसिलिन का निर्माण किया जाता है दोस्तों कवक के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा किया जाता है? तो कवक के द्वारा किया जाता है। ठीक है, अच्छा, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। ठीक है, पेनिसिलिन अपने आप में क्या है? तो ये एक एंटीबायोटिक दवाई है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
लाइकेन किन दो जीवों का सहजीवी जीवन प्रदर्शित करता है? ठीक है, तो लाइकेन जो है ये अपने आप में एक सहजीवी जीवन का एक बेस्ट उदाहरण है, ठीक है। और ये लाइकेन जो है शैवाल व कवक से मिलकर बना होता है, ठीक है। दोनों एक दूसरे को पोषण प्रदान करते हैं, दोनों एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। तो जब भी इस तरीके का आपको उदाहरण देखने को मिले तो वहाँ पर क्या होता है, तो सहजीवी जीवन होता है, ठीक है। याद रखिएगा हमेशा शैवाल व कवक के द्वारा ही लाइकेन का निर्माण होता है, ठीक है। तो लौंग किससे प्राप्त होता है दोस्तों? तो लौंग प्राप्त होता है पुष्प कली से, ठीक है। ये एक पुष्प की कली होती है, ठीक है, जिससे हम लौंग जो है आप मसाले में यूज करते हैं वो बनता है, ठीक है। अगला प्रश्न, आमतौर पर संश्लेषित वृद्धि माध्यम और बेकरी में काम में लाए जाने वाला एगार किससे प्राप्त होता है? तो दोस्तों ये प्राप्त होता है शैवाल से, हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। शैवाल का अध्ययन विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? बहुत सारे एग्जाम में बार बार पूछा गया है, इसलिए मैंने इस प्रश्न को शामिल किया है, ठीक है। यहाँ पर शैवाल का अध्ययन फाइकोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, कवकों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा में किया जाता है दोस्तों? तो माइकोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखने वाली बात है, ठीक है, याद रखिएगा। भारत में केंद्रीय धान अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये स्थित है कटक में, उड़ीसा के कटक में स्थित है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ, किस पदार्थ के शरीर में संचय से मांसपेशियों में थकान पैदा होती है? ठीक है, तो इसका सही आंसर है लैक्टिक अम्ल। लैक्टिक एसिड जो है हमारे मांसपेशियों के बीच में जब बनने लग जाता है, ठीक है, तो आ, हमारी मांसपेशियां जो है थकान महसूस करती हैं, यानी कि हम थकान महसूस करते हैं। जब हम दौड़ते हैं तो हम हमारे दौड़ने के साथ साथ ही हमारे पैरों में, हमारे हाथ में बहुत तेज़ दर्द होता है। आपको पता होगा जो लोग दौड़ते होंगे, ठीक है, कि दौड़ने के साथ ही जब थोड़ा देर दौड़ने लग जाते हैं तो हमारी सांस फूलती है और सांस फूलने के साथ साथ ही आ, हमारे पैरों में, हमारे हाथों में तेज़ दर्द होने लग जाता है, ठीक है। तो किसके कारण होता है? तो हमारे मांसपेशियों के बीच में लैक्टिक एसिड बनने के कारण होता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और आज का ये आखिरी प्रश्न होगा, सभी जीवधारियों में पाए जाने वाला वह कौन सा यौगिक है जिसमें भरपूर मात्रा में फास्फोरस पाया जाता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर है न्यूक्लिक एसिड या न्यूक्लिक अम्ल में, ठीक है। देखिए जितने भी जीव हैं सब में न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, ठीक है, चाहे वो आरएनए के रूप में पाया जाए या फिर डीएनए के रूप में पाया जाए, ठीक है। तो जितने भी जीव होते हैं सब में जेनेटिक मटेरियल होता ही होता है, ठीक है, सब में अनुवांशिक पदार्थ पाया जाता है, ठीक है। तो आनुवांशिक पदार्थ का जो मुख्य घटक है वो न्यूक्लिक एसिड है, ठीक है, न्यूक्लिक अम्ल है, जो कि हर एक जीव में पाया जाता है, ठीक है, चाहे वो प्रोकैरियोटिक जीव हो या फिर यूकैरियोटिक जीव हो, सब में, ठीक है। तो चलो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।